हेलो एवरीवन, मैं हूं निधि और आप सबका welcome करती हूं NidhiKitchenLifestyle चैनल पे। तो दोस्तों, हर व्यक्ति का सपना होता है, चाहे वो लेडीज़ हो, जेंट्स हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, उनके बाल काफ़ी खूबसूरत हो, घने हो, मजबूत हो और काले हो। जी हाँ दोस्तों, इसलिए मैं आपके साथ रेगुलर होममेड Remedy शेयर करती हूँ जो कि आपके बालों को जड़ से काला बनाएगा और साथ ही साथ आपके बालों को मजबूत और घना बनाएगा ही बनाएगा। तो गाइस, जो भी मैं Remedy आपके साथ शेयर करती हूँ ना, पहले खुद अपने बालों के ऊपर उसे अप्लाई करती हूँ, उसका रिजल्ट जब मुझे बेस्ट दिखता है तो ही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो गाइस चलिए आज देख लेते हैं कि आज कौन सा यूनिक Remedy मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे ना तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ एंड प्लीज़ ट्रस्ट बना के रखिएगा तो ही आपको बेस्ट रिजल्ट दिखेगा। तो गाइज़ यहाँ पे मैं शेयर करूँगी आज कच्चे केले से Remedy, होममेड हेयर डाई बनाऊंगी कच्चे केले से। तो गाइज़ इसे हमें पहले पील कर लेना है। मैं यहाँ पे इस तरह से इसे पील कर ली हूँ। मैं दो केला ली थी गाइज़। आपको पता होगा कि इसे हम थोड़ी देर तक अगर बाहर रख देना छील के तो ये ब्लैक होने लगता है। तो आज इसी तरह हम बनाने वाले हैं हेयर डाई। तो पहले इसे मैं डाल दी हूँ लोहे के बर्तन में। अब मैं यहाँ पे एक से डेढ़ ग्लास पानी ऐड कर दूंगी। गाइस बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें पकाना है जब तक कि हाफ ग्लास पानी ना रह जाए, एक ग्लास पानी का हाफ ग्लास पानी ना रह जाए तब तक इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें पकाना है। उसके बाद जो प्रोसीजर होगा ना वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक कर दें और जो भी मैं Remedy शेयर करती हूँ ना उसे आप कुछ दिन तक अपनाएं, क्योंकि इसमें कोई भी ये केमिकल नहीं होता है, एक बार में आपको रिजल्ट नहीं दे सकता है गाइस, रातों रात आपको रिजल्ट नहीं मिल सकता है। तो थोड़े दिन तक अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करेंगे ना तो मैं आपको गारंटी देती हूँ उसका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा और वो भी हमेशा के लिए आपके सफ़ेद बाल रिवर्स हो जाएंगे। तो ये देखिए, ये बिल्कुल ब्लैक हो चुका है हमारा पानी। अब मैं ये जो केले का छिलका है ना इसे हम साइड करके निकाल लेंगे। तो गाइस अब इस बस पानी का हमें यूटिलाइज़ करना है। इस पानी से हम बनाने जा रहे हैं होममेड हेयर डाई मात्र टू इंग्रेडिएंट ऐड करके। तो चलिए ऐड कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट मेरा फेवरेट जटामांसी पाउडर। जी हाँ गाइस, जटामांसी पाउडर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक चम्मच। अगर आपके पास जटामांसी अभी तक नहीं है ना गाइस तो प्लीज़ इसे परचेज़ कर ले, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है सफ़ेद बालों पे। सेकंड मैं यहाँ पे डालूंगी, पहले इसे मिक्स कर लेती हूँ फिर आपको बताऊंगी कि मैं यहाँ पे क्या डालने वाली हूँ। तो गाइस मैं सेकंड यहाँ पे डालूंगी गुड़हल के फूल का पाउडर, जो कि बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाता है हमारे बालों को और साथ ही साथ बालों को काला भी करने में बहुत हेल्प करता है। ये सब जब आयरन वेसल के कांटेक्ट में आता है ना तो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो मैं इसे भी एक चम्मच ले ली हूँ। अगर आपके पास यहाँ पे उड़हल फूल का पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश उड़हल का फूल ले सकते हैं, उसे पीस के आप यहाँ पे डाल सकते हैं। नहीं तो आप एक से डेढ़ चम्मच कॉफ़ी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं एक से डेढ़ मिनट तक और इसे पका लूँगी और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी। फिर हमारा ये होममेड हेयर डाई बनके रेडी हो जाएगा। गाइस ये जब नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा, जब रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा, तो हमको इसे अपने धुले हुए बालों पे इसे अप्लाई कर लेना है। आधे घंटे से 45 मिनट तक अपने बालों पे रहने देना है और केवल और केवल नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। उस दिन आपको अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी है, तेल लगाना है। गाइस शैम्पू नहीं करना है, नेक्स्ट डे आपको शैम्पू करना है। प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है तब तो वो आपको एक बार में ही रिजल्ट दिखा देगा। अगर बहुत ज़्यादा सफ़ेद है तो थोड़े दिन तक आपको कंटिन्यूअस लगाना पड़ेगा। बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है गाइस। मैं खुद आजमा चुकी हूँ इसे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा डाई बनकर रेडी हो चुका है। तो गाइस इस तरह से आप इसे हफ्ते में कम से कम दो बार तो ज़रूर लगाएं। अगर बहुत ज़्यादा सफ़ेद है तो तीन बार भी लगा सकते हैं। तो गाइस ये देखिए ये बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो बस इसे अप्लाई कर लेना है अपने बालों पे और इसे रहने देना है आधे घंटे के लिए। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश करना है। तो ये थी आज की Remedy. चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। Thank you, have a nice day.